Good morning friends, Amsingh Fondness YouTube channel पे आप लोगों का स्वागत है। Bihar PoliceConstable एग्जामिनेशन 14/3/2021 यानी कि जो एग्जामिनेशन कल हुआ है तो उसके Cutoff के बारे में बात किया जाएगा, क्योंकि इसका Cutoff काफ़ी हाई जाने वाला है। साथ ही साथ इस एग्जामिनेशन में बहुत सारे स्टूडेंट को गिरफ्तार किया गया है, उन्हें निष्कासित किया गया है धांधली और अन्य गड़बड़ी फैलाने के आरोप में। उसके हर एक छोटे बड़े पहलू को बात किया जाएगा। इसके अलावा सी एस बी सी का जो फायरमैन का एग्जाम यानी कि अभी हाल ही में उसका फॉर्म भराना स्टार्ट हुआ था तो उसका एग्जामिनेशन डेट घोषित कर दिया गया है। ऐसे में सबसे बड़ा प्रश्न उठता है कि जो फॉर्म बहुत बाद में भराना स्टार्ट होता है उसका एग्जामिनेशन डेट घोषित हो जाता है, लेकिन जो फॉर्म बहुत पहले भरा के कंप्लीट हो चुका है यानी कि Bihar S I P T बाईस सौ तेरह फोर्थ, उसका अभी तक डेट कंफर्मेशन आयोग की तरफ से नहीं आया है। ऐसे में आयोग किंग कर्तव्य मूड बन के बनी हुई है, तो क्या संभावना है इसके पीटी एग्जामिनेशन डेट कब तक घोषित होने की बात है, उस पर भी बात किया जाएगा। तो वीडियो में हमारे साथ बने रहें। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं जो कल एग्जामिनेशन हुआ है सिपाही भर्ती का, उसके बारे में देखते हैं। देखिए यहाँ पर स्पष्ट किया गया कि सिपाही भर्ती नकल करते पचपन धराए, यानी कि बिहार पुलिस सिपाही के चौरासी सौ पंद्रह पदों के लिए रविवार को लिखित परीक्षा आयोजित की गई। खबर लिखे जाने तक आठ जिलों में विभिन्न सेंटरों पर इकसठ अभ्यर्थी को नकल में संलिप्तता पाया गया। इसमें पचपन को गिरफ्तार कर लिया गया है। केंद्रीय चयन परिषद सिपाही का दावा है कि परीक्षा शांतिपूर्ण और कदाचार मुक्त रहा। हालांकि सोशल साइट्स पे बहुत सारे क्वेश्चंस वायरल होते रहे, लेकिन वो मिले कि नहीं मिले इसकी पुष्टि नहीं है। आयोग का अपना दावा है कि कदाचार मुक्त रहा है, ठीक है ना। परिषद के मुताबिक शेखपुरा में अठारह, सिवान में एक, गोपालगंज में चार, अरवल में दो, औरंगाबाद में पाँच, पटना में छब्बीस, भोजपुर में एक, नवादा में चार अभ्यर्थियों द्वारा ब्लूटूथ या चिट के जरिए नकल करने का मामला सामने आया है। इसमें पचपन को गिरफ्तार कर लिया गया है, कुछ फरार हो गए। लिखित परीक्षा के लिए राज्य भर में छः सौ ग्यारह परीक्षा केंद्र बनाए गए थे। दो पालियों में परीक्षा हुई जिसमें इतना छः लाख तीस हज़ार पाँच सौ चौबीस अभ्यर्थियों को प्रवेश पत्र जारी किया गया था। नब्बे प्रतिशत उपस्थिति रहे। जी हाँ, तो ये उपस्थिति अच्छी खासी है, छः लाख तीस हज़ार में नब्बे परसेंट। परीक्षा में अभ्यर्थियों के अंगूठे का निशान और फोटो जो है ग्राफ किया गया था बायोमेट्रिक तरीके से तरीका से। सिपाही वाले के लिए चौदह और इक्कीस मार्च को दो पालियों में परीक्षा निर्धारित है। आज दो पालियों में परीक्षा संपन्न हो गई। अगला एग्जामिनेशन जो है आपको अगले रविवार यानी कि इक्कीस मार्च को होने वाली है। अब देखिए Cutoff के संबंध में क्या बताया जा रहा है कि सिपाही भर्ती में जो रविवार को परीक्षा संपन्न दो, दो पालियों में हुई थी, तो परीक्षा में परीक्षा का जो लेवल था ना, क्वेश्चन का लेवल, वो थोड़ा सा टफ था, इस चीज़ को मैं भी मानता हूँ। और चूँकि मतलब चार सेटिंग में एग्जामिनेशन होने तो परसेंटाइल पे आपको Cutoff निर्धारित होंगे, ये बात भी आपको तय है। यानी कि चार मतलब जैसे ही एक से ज़्यादा होगा तो परसेंटाइल वहाँ पे प्रोसेस को अपनाया जाएगा Cutoff निर्धारण में। तो परीक्षा में सामान्य ज्ञान, हिंदी, इंग्लिश, गणित और करंट अफेयर के कुल एक सौ प्रश्न पूछे गए थे। परीक्षा विशेषज्ञ डॉक्टर एम रहमान ने बताया कि जिन अभ्यर्थियों ने एन सी ई आर टी की किताबों और करंट अफेयर का गहनता से अध्ययन किया है तो उनका अच्छा होगा। और यहाँ पे Cutoff बताया जाए कि सत्तर से बहत्तर तक रहने की संभावना है। इसी के संबंध में एक और खबर है कि सिपाही भर्ती में पचपन गिरफ्तार, नब्बे फीसदी अभ्यर्थी रहे उपस्थित। पटना में छब्बीस गिरफ्तार, शेखपुरा में ब्लूटूथ के साथ चार, अरवल में दो दबोचे गए। तो वही बात की जा रही है कि छः सौ ग्यारह केंद्रों पर परीक्षा हुई थी और इसमें बताया गया है कि परीक्षा में कदाचार करने वाले इकसठ अभ्यर्थियों को विभिन्न जिलों में चिन्हित किया गया है। इनमें पचपन को गिरफ्तार कर लिया गया है। सबसे अधिक पटना में छब्बीस गिरफ्तारी हुई है।
इसमें एक फुलवारी शरीफ और नौ परीक्षार्थी पटना सिटी में सुल्तानगंज में थाना क्षेत्र स्थित डॉक्टर जाकिर हुसैन उच्च विद्यालय से गिरफ्तार किए गए हैं। डॉक्टर उच्च विद्यालय जाकिर हुसैन वहाँ से गिरफ्तार की हुई है। वहीं परीक्षा के बाद भोजपुर जिले में एक परीक्षा केंद्र से एक परीक्षार्थी प्रश्न पत्र की बुकलेट लेकर भागने में सफल हुआ। जी हाँ, यहाँ पर बताया गया है कि वहाँ से एक जो है प्रश्न पत्र का बुकलेट लेकर भागो, वहाँ से लोग भाग गए थे, छात्र भाग गए थे। शेखपुरा जिले में अट्ठारह अभ्यर्थी चीट के साथ गिरफ्तार किए गए, इनमें चार अभ्यर्थी ब्लूटूथ के साथ पकड़े गए। अरवल जिले में भी दो अभ्यर्थी ब्लूटूथ के साथ पकड़े गए। अच्छा, सबसे बड़ी बात यह है कि जब एग्जामिनेशन में कुछ अलाउड नहीं होता है तो ब्लूटूथ क्यों जाता है, बड़ा सवाल होता है जो खासकर वीक्षक होते हैं या फिर जो प्रशासन होती है उस पर होता है। और यही चीज़ देखने को मिला था कि ब्लूटूथ तो नहीं गया था, खासकर BiharSiMains एग्जामिनेशन में कि जो वीक्षक होते हैं वो इस चीज़ पर रोक नहीं लगाए थे और छात्र आपस में एक दूसरे से पूछ पूछ कर बहुत सारा बना लिए और वही Cutoff को काफ़ी हाई कर दिया था। तो ऐसी चीज़ें नहीं होनी चाहिए, वहाँ पर काफ़ी सख्ती बरतनी बेहद ही ज़रूरी है। केंद्रीय चयन परिषद के ओएसडी कमलकांत प्रसाद ने बताया कि चौरासी सौ पंद्रह पदों पर नियुक्ति के लिए छः सौ ग्यारह केंद्रों पर परीक्षा आयोजित की गई। दोनों पाली में परीक्षा में छः लाख तीस हज़ार अभ्यर्थी शामिल हो को होना था, इनमें नब्बे फीसदी उपस्थिति रही। परीक्षा शांतिपूर्ण एवं कदाचार मुक्त ढंग से आयोजित किया गया। दूसरे चरण की परीक्षा इक्कीस मार्च को दो पालियों में किया जाएगा। और यहीं पर बताया जाए कि बायोमेट्रिक निशान लिया गया और फोटोग्राफी भी आपको हुई थी। तो सफल अभ्यर्थियों की शारीरिक दक्षता परीक्षा के दौरान इसका मिलान कराया जाएगा। आपको पता है कि जब इसका पीईटी फिजिकल एलिजिबिलिटी टेस्ट होता है तो किस तरह से बहुत सारे स्टूडेंट पकड़ाते हैं, इस बार भी पकड़ाए हैं और सब को जेल होती है बायोमेट्रिक मिलान करने में, फिर भी लोग नहीं रुकते हैं। अब देखिए इसमें आ, क्या है कि सामान्य वर्ग का Cutoff जो है, Cutoff की जहाँ तक बात कर लेते हैं तो Cutoff के बारे में यही बताया गया है कि नॉर्मली कि सिपाही नियुक्ति परीक्षा में अभ्यर्थियों को गणित, सामान्य विज्ञान इतना से करंट अफेयर से क्वेश्चन पूछे गए थे। इस बार जो क्वेश्चन का पूछने का पैटर्न था वो पिछले पैटर्न के आधार पर थे। अब अग्निशमन से लेकर जितना भी एग्जामिनेशन होगा उसमें सिर्फ टेंथ के बेसिस पर ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो आप कह सकते हैं थोड़ा सा आपको ईजी कर दिया गया है। जैसे ही इंटर से क्वेश्चन पूछे जाते हैं खासकर साइंस और अन्य चीज़, तो वो थोड़ा सा टफ हो जाता है। लेकिन अब आपको सी एस बी सी का पैटर्न जब से चेंज हुआ है अब तब से आपको इसका लाभ मिलने वाला है कि आपका क्वेश्चन टेंथ के लेवल पर ही पूछे जाएंगे, ठीक है ना। तो केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती के निर्देश पर केंद्र की गेट को पहली पाली में सुबह नौ चालीस बजे लॉक कर दिया गया, दूसरी पाली में एक चालीस बजे बंद कर दिया गया। इसके बाद आने वाले अभ्यर्थियों को प्रवेश की अनुमति नहीं मिली। प्रतियोगी परीक्षा डॉक्टर एम रहमान ने बताया कि इस परीक्षा में सामान्य हिंदी, सामान्य इंग्लिश, मैथ और करंट अफेयर से प्रश्न थे। एक सौ प्रश्न सामान्य स्तर के पूछे गए थे। जिन्होंने एनसीईआरटी किताबों और करंट अफेयर का अध्ययन किया है उन्हें लाभ होगा। और ये बता रहे हैं कि परीक्षा में सामान्य वर्ग का Cutoff सत्तर से बहत्तर जाने का अनुमान है। जी हाँ, क्वेश्चंस थोड़े टफ थे, सत्तर से बहत्तर भी करना काफ़ी टफ है। अब सत्तर से बहत्तर यदि यूआर का है तो इसी के आधार पे आप बीसी का दो नंबर आप कम कर सकते हैं, बीसी का बीसी का आप अड़सठ से सत्तर कर सकते हैं, ठीक है ना। और ईबीसी को थोड़ा सा E W S, E W S को थोड़ा सा लाभ मिलेगा, ई डब्ल्यू एस को बीसी से कम जाता है तो वहाँ पर भी आप एक से दो नंबर कम कर सकते हैं, ठीक है ना। और ईबीसी का आप लगभग ई डब्ल्यू एस के पैरेलल रख सकते हैं और इसी आधार पर महिलाओं और अन्य को भी रख सकते हैं। तो सत्तर से बहत्तर के अनुसार से आप दो नंबर का मार्जिन करके हर एक कैटेगरी में आप देख सकते हैं। यूआर के बाद आप बीसी, ठीक है ना, बीसी आप मान सकते हैं अड़सठ से सत्तर, और आ, फिर आपका ईबीसी, ईबीसी आप मान सकते हैं कि छियासठ से अड़सठ के आसपास मान सकते हैं, लेकिन ईडब्ल्यूएस वालों का, ईडब्ल्यूएस वालों का जो है थोड़ा सा कम जा सकता है। जी हाँ, ईडब्ल्यूएस वालों का इन दोनों से कम जा सकता है, वहाँ पर पैंसठ भी रह सकता है, ठीक है ना, सड़सठ भी रह सकता है। महिलाओं का थोड़ा सा और कम जाएगा, महिलाओं का आपको साठ के आसपास, पचपन साठ के आसपास जा रहा है, तो वहाँ पर उनका होने की संभावना है। महिलाओं के लिए, महिलाओं के लिए पचपन से साठ के आसपास में होने की संभावना बिल्कुल है, या उनसे भी कम जा सकते हैं क्योंकि उनको डायरेक्ट लाभ मिलता है पचपन पैंतीस परसेंट आरक्षण का। तो ये आपको हो गया कट ऑफ के संबंध में। अब सबसे महत्वपूर्ण बात जो आ, मतलब कि आपका अग्निशामक यानी कि फायरमैन का जो था, तो उसका अभी फॉर्म लगभग भरा ही रहा है या कुछ दिन पहले इनका भराना शुरू हुआ था, तो छः जून के इसके एग्जामिनेशन की डेट भी घोषित कर देंगे। पहले इसको हम लोग पढ़ते हैं। केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती ने बिहार अग्निशामक सेवा में अग्नि सिपाही की कोटि की नियुक्ति के लिए परीक्षा तिथि घोषित कर दी है। यह परीक्षा छः जून को होगी। परिषद की विशेष कार्य पदाधिकारी के के प्रसाद ने बताया कि तेईस सौ अस्सी पदों की नियुक्ति के लिए ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया चल रही है। जी हाँ, यही मैंने कह रहा था कि अभी इसका जो है फॉर्म भरने का प्रोसेस अभी ऑन गोइंग है, लेकिन इसका एग्जामिनेशन डेट घोषित कर दिया गया। ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। इसमें पुरुष के चौदह सौ सतासी, महिला के आठ सौ तिरानवे पद निर्धारित हैं। इसके लिए अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन भी कर रहे हैं। आयोग की website W W W C S B dot B I H dot N I C पर पच्चीस मार्च तक आवेदन किया जा सकता है। आवेदन के लिए शैक्षणिक योग्यता आवेदन भारतीय नागरिक को एक अगस्त दो हज़ार बीस तक इंटरमीडिएट उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। उम्र सीमा गणना इसी तारीख को होगी। सभी वर्गों के उम्मीदवार के लिए न्यूनतम अठारह वर्ष होना जरूरी है। अधिकतम उम्र सीमा पच्चीस वर्ष, क्योंकि पिछड़ा वर्ग अति पिछड़ा वर्ग के लिए अधिकतम सत्ताईस वर्ष, इन कोटि की महिलाओं के लिए अट्ठाईस वर्ष, एस सी एस टी पुरुष एवं महिलाओं के लिए तीस वर्ष। शारीरिक मापदंड देखिए, परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थियों की ऊंचाई, सीना और वजन के लिए कोई अंक नहीं दिया जाएगा। इनमें से इस मानक पर खड़ा उतरना जो है होगा। सामान्य वर्ग एवं पिछड़ा वर्ग के लिए पुरुषों के लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के पुरुष के लिए आपको एक सौ साठ, एस सी एस टी के लिए एक सौ साठ, सभी वर्ग के महिलाओं के लिए एक सौ पचपन निर्धारित। अब हाइट जो है ना, सिपाही से लेकर के दरोगा तक में सब में हाइट लगभग समान ही कर दिया गया है। अब एक तरह का हाइट आपको बिहार में हो रहा है। तो सीने की माप केवल पुरुषों के लिए की जाएगी, बिना फुलाए इक्यासी और फुलाकर छियासी, एस सी एस टी के लिए बिना फुलाए सेवेंटी नाइन और फुलाकर चौरासी सेंटीमीटर निर्धारित किया गया है। गृह रक्षकों को विशेष छूट, राज्य के सभी कोटि के बिहार के प्रशिक्षित एवं बिहार में नामांकित गृह रक्षकों को निर्धारित उम्र सीमा में अधिकतम पाँच वर्ष की छूट जाएगी। मेधा सूची में दौड़, ऊंची कूद, गोला फेंक में अंक प्राप्त के आधार पर बनेगी। आपका जो है सारा का सारा जो मेधा बनेगा वो पीईटी पर, फिजिकल एलिजिबिलिटी टेस्ट पर ही बनेगा। अब सबसे बड़ी बात है, जो एग्जामिनेशन का फॉर्म अभी भरा ही रहा है उसका डेट घोषित कर दिया गया है कि कब वो होगा। लेकिन बीपीएसएससी यानी कि बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग, अब ये क्या कह सकते हैं इस आयोग के बारे में, ये तो मनमानी करती है, इसको जो मन आता है वही करती है, ना कोर्ट की सुनती है, ना विद्यार्थियों को सुनती है, ना आरटीआई का किसी का नहीं सुनती है। तो एक तो बाईस सौ तेरह वाला जो फॉर्म भराना शुरू हुआ था वो आपको याद होगा कि जस्ट जब विधानसभा का चुनाव था तो उससे पहले आनन फानन में फॉर्म को निकाल दिया गया था, फॉर्म भर दिए गए थे, छः सात महीना से ऊपर हो गए हैं।
और अभी तक इसके पीटी के एग्जामिनेशन की डेट घोषित नहीं किया गया है, ना ही ई एस I mains के एग्जामिनेशन का डेट घोषित किया गया है। मैंने एक वीडियो बना के बताया था भी कि कैसे कैसे आगे एग्जामिनेशन की प्रोसेस और मतलब कि संभावित इसमें दिख रही है। तो सबसे बड़ी बात है कि इसका पूरा का पूरा फोकस बीपीएससी का भी चौबीस सौ छियालीस को निकालने में लगा हुआ है। वो ये सोच रहे हैं कि चौबीस सौ छियालीस को जब तक हम अंतिम मुकाम पर पहुँचा देंगे तो कोर्ट केस या अन्य चीज़ों से हम बच जाएंगे, ठीक है ना। लेकिन ऐसी बात नहीं है, यदि गड़बड़ी होगी तो बाद में भी इन पर कार्रवाई हो सकती है। अब इसके चक्कर में ये बाकी के एग्जामिनेशन को रोक के रखी हुई है, ठीक है ना। और बाकी अब आप बोलिएगा कि छः लाख, छः लाख तो देखिए यहाँ पे मतलब कि छः लाख एक कैंडिडेट को तो ये चौदह तारीख को ले लिए हैं ना, साढ़े छः लाख को, और लगभग साढ़े छः लाख के आसपास बिहार एसआई में भी है। तो ऐसी बात नहीं है कि नंबर्स ऑफ स्टूडेंट बहुत ज़्यादा हैं। नंबर्स ऑफ स्टूडेंट यहाँ पर भी तो था, बिहार पुलिस में भी छः लाख साढ़े छः लाख आज कल ही तो हुआ था, फिर इतना ही के आसपास अगले डेट में भी एग्जामिनेशन होगा। तो उसका सिर्फ और सिर्फ मनगढ़ंत है, वो चौबीस सौ छियालीस को निकालने में लगी हुई है। फिर बात रह जाता है कि बाईस सौ तेरह का एग्जामिनेशन कब तक संभावित है। तो बाईस सौ तेरह का एग्जामिनेशन अब जो है अप्रैल में कोई बोल रहा है तो अप्रैल में संभावना बहुत ही कम है। हाँ, मैं आप देख सकते हैं, मैं लास्ट तक देख सकते हैं, लेकिन उसकी संभावना कम रही है। जून में प्रबल संभावना है, बिल्कुल जून में प्रबल संभावना है होने की, लेकिन यदि जून में नहीं होता है तो आपको अब जुलाई के फर्स्ट वीक तक हर हाल में होगा, ये कंफर्म है। जून मोस्ट प्रोबेबल है, छः जून को आपको इसका है, लेकिन छः जून में भी बहुत सारे डेट बाकी हैं, तो जून आपको बाईस सौ तेरह वाला के लिए बहुत प्रबल है। बाकी मैं भी अभी भी दिख सकता है संभावना, लेकिन इस पर सबसे बड़ी बात है कि अभी तक आयोग इस पर कुछ भी नहीं कह रहा है। और जब भी एग्जामिनेशन होगा, बहुत सारे स्टूडेंट ये भी पूछ रहे हैं कि E S I mains examination कब होगा, तो E S I mains examination पहले होगा, जस्ट उसके बाद आपको S I P T examination होगा। तो दोनों का जो एग्जामिनेशन का डेट होगा ना, बहुत ज़्यादा फर्क नहीं होगा, या तो एक सप्ताह का फ़र्क होगा या चौदह दिन का फ़र्क होगा, तो दोनों बिल्कुल पैरेलल ही जाएंगे। अभी सारा का सारा फोकस इसका है चौबीस सौ छियालीस वाले को निकालने में। तो आज के वीडियो में इतना ही। यदि चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद है तो लाइक शेयर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।